How to fix WeChat not downloading problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका वीचैट जो है वो डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है, तो आप दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रहा है और दोस्तों कैसे करके आप जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, जानने के लिए दोस्तों आपको सिंपली वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेना है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको सब कुछ इसी वीडियो पर आपको बता देने वाला हूँ। ठीक है, यदि आपको डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है प्ले स्टोर में और या फिर किसी भी ब्राउज़र में, तो फिर दोस्तों आपको क्या क्या सॉल्यूशन करना होगा, ठीक है, और क्या क्या दोस्तों यहाँ पर प्रोसेस है, तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप वीडियो के साथ बने रहिएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल को जो है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, bell icon को क्लिक कर दीजिए, और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए देखते हैं कैसे हम इस जो डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है उसको फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जब भी आप प्ले स्टोर पर यहाँ पर कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों वीचैट तो मेरा ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल है, डाउनलोडिंग यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, यदि आपको यहाँ पर प्ले स्टोर पर इस तरह का कुछ प्रॉब्लम आते हैं डाउनलोडिंग का और आपका वीचैट डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो आपको दोस्तों सबसे पहले तो अपना इंटरनेट कनेक्शन को स्विच करना है। ठीक है, इंटरनेट कनेक्शन को आप चेक कीजिए, इंटरनेट कनेक्शन को स्विच कीजिए, इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए तो आपको डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और दोस्तों इस सेट यहाँ प्ले स्टोर पर जाके आपका जो यहाँ पर ऊपर में थ्री लाइन है उसमें आपको क्लिक करना है। वहाँ पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग मिलेगा, सेटिंग पर आपको जाना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, ठीक है, तो यहाँ पर जाके दोस्तों यदि आपका वाईफाई में यहाँ पर दोस्तों सेट है तो आपको यहाँ पर ओवर एनी नेटवर्क कर देना, ठीक है। यदि आप दोस्तों यहाँ पर वाईफाई पे कनेक्ट करके रखते हैं और वाईफाई यूज़ नहीं करते तो आपका यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाएगा और डाउनलोड नहीं हो पाएगा। तो आपको सिंपली ये जो सेटिंग है उसको दोबारा से आपको सेट करना होगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप चेक कीजिए कि आपका जो डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है वो फिक्स होता है या नहीं होता है। ठीक है, यदि आपका जो डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है यहीं पर फिक्स हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों अच्छी बात है। और फिर भी दोस्तों यदि आपका प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स नहीं हो रहा है तो आप दोस्तों जाइए अपने सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाइए, नीचे आपको मिलेगा एप्लीकेशन। ठीक है, एप्लीकेशन मैनेजर ऐप, यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट, इंस्टॉल ऐप, यहाँ पर कुछ भी आपको मिल सकते हैं एप्लीकेशन के तौर पर। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है आपका प्ले स्टोर। ठीक है, तो प्ले स्टोर यहाँ पर दोस्तों आइए हम सर्च करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर। ठीक है, तो आप सर्च कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों नहीं मिल रहा है तो आप भी यहाँ पर क्या करना है, आपको थ्री डॉट्स में क्लिक करना है। उसके बाद आपको शो सिस्टम एप्लीकेशन कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ठीक है सर्च करना है गूगल। तो यहाँ पर सर्च करते दोस्तों आपको मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर सर्च कीजिए, आपको सबसे पहले तो गूगल प्ले स्टोर मिलेगा, उसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद एक दफ़ा फोर्स स्टॉप लगा दीजिएगा। उसके बाद स्टोरेज में जाके क्लियर डेटा वगैरह कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये करने के बाद दोस्तों क्लियर डेटा करने के बाद परमिशंस पे जाइए। परमिशंस पे जाने के बाद दोस्तों परमिशंस अलाउ कीजिए। परमिशंस वगैरह अलाउ करने के बाद दोस्तों आप दोबारा से जाइए अपना यहाँ पर गूगल प्ले सर्विस। ठीक है, तो गूगल प्ले सर्विस, तो यहाँ पर दोस्तों गूगल प्ले सर्विस यहाँ पर आ चुका है। तो इसको दोस्तों ओपन करके आपको यहाँ पर सिंपली जाना है। यदि फर्स्ट ऑफ अवेलेबल है फर्स्ट ऑफ कर सकते हैं। स्टोरेज में जाके दोस्तों आपको यहाँ पर क्लियर कैश कर देना है। मैनेज स्टोरेज में जाके आपको क्लियर डेटा कर देना है, ठीक है, इस तरह से। तो क्लियर डेटा करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कीजिए और परमिशंस को अलाउ कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कर दीजिए और दोस्तों चेक कीजिए आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आप चाहे तो अपना जो ईमेल अकाउंट है प्ले स्टोर में जो कनेक्टेड है उसको आप रिमूव करके आप दोबारा से भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक सॉल्यूशन है। तो यहाँ पर दोस्तों ये सब सॉल्यूशन आप करके देखिए, आपका जो यहाँ पर डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम है, वीचैट डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो दोस्तों वो अभी के अभी डाउनलोड हो जाएगा जब आप इस प्रोसेस को कर लोगे, ठीक है। आप यहाँ पर दोस्तों एक भी प्रोसेस को स्किप मत कीजिए, सबको ट्राई कीजिए, इससे आपका प्रॉब्लम जरूर फिक्स हो जाएगा। तो मुझे मेरे दोस्तों आपको जो ये वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.